Hello friends, dreaming big पुस्तक का अध्याय 1 यानी पहला कदम। हालांकि आपके पास सपने हैं जो आपके लिए महत्वपूर्ण है, लेकिन हो सकता है कि आपका सबसे बड़ा सपना अब तक स्पष्ट न हो। इसकी तलाश करें, तभी आप इसे खोज पाएंगे। अपना सपना खोजने के लिए सबसे पहले इन 3 प्रश्नों के हल खोजना अनिवार्य है। नंबर 1, मैं क्या चाहता हूं? नंबर 2, मैं इसे क्यों चाहता हूं? और नंबर 3, मैं इसे कैसे हासिल कर सकता हूं? नंबर 1, मैं क्या चाहता हूं? अपने दिल को टटोल कर पूछें कि आप क्या चाहते हैं। अपने दिमाग को खुलकर सोचने दें। दिमाग में आने वाली हर चीज की एक सूची बना लें, जैसे कोई कोर्स करना, अपने व अपने परिवार के लिए घर, गाड़ी, जमीन जायदाद, दुनिया की सैर पर जाना, रुपया पैसा, कर्ज से मुक्ति या कुछ भी जो आपके दिमाग में इस समय आ रहा हो। मैं क्या चाहता हूँ, इस प्रश्न को हल करने के लिए सबसे बढ़िया उपाय ये है कि आप एक 200 पेज की बुक लीजिए, फिर 2 दिन के लिए कहीं एकांत में चले जाइए और किसी से बात ना कीजिए। अपने परिवार घर वालों को बता के जाइए कि 2 दिन के लिए मैं कोई महत्वपूर्ण काम करने जा रहा हूँ, इसलिए 1 या 2 दिन में किसी के भी कम्युनिकेशन में नहीं रहूंगा। फिर आप इत्मीनान से बैठकर दिमाग में आने वाले हर सपने को लिख लीजिए। अगर आपको लगता है कि आपको चांद पर जाना है तो आप लिख लीजिए। आपको लगता है आपको सूरज पर जाना है, लिख लीजिए। अगला प्रश्न है, मैं इसे क्यों चाहता हूं? अपने सपनों का पीछा करने की प्रेरणा आपको कहां से मिलती है? आपके व दूसरों के जीवन में इससे क्या फर्क पड़ेगा? अपने सपनों को पाने के बाद आपको कैसा महसूस होगा? क्या आप ज्यादा खुश होंगे? मगर क्यों? इसे लिख लें कि आपके सपने आपके लिए क्यों महत्वपूर्ण हैं। हो सकता है कि आपको अभी कुछ का जवाब नहीं मिल पाया हो, कोई बात नहीं, हम बाद में इस सवाल पर दोबारा लौटेंगे। अगला प्रश्न है, मैं इसे कैसे हासिल कर सकता हूं? आपको अपने सपनों के करीब लाने वाला आपका अगला कदम क्या है? अब इन कार्यों पर विचार करें। नंबर 1, बड़े सपने देखने में संकोच न करें। नंबर 2, टालमटोल छोड़ें। नंबर 3, भविष्य के लिए रचनात्मकता से सोचें। नंबर 4, धैर्य रखें। अब आप अपने दिल से पूछकर देखें और बताएं कि सपने खोजने से आपके दिल में कौन सी भावनाएं आती हैं। आगे बताए गए प्रश्न का जवाब देते समय यह याद रखें कि बड़े सपने देखना एक प्रक्रिया है, इसमें महारत हासिल करें। धैर्य के साथ आपको अपने दिल के अंदर दाखिल होना होगा। जीवन में जो सचमुच महत्वपूर्ण है उस सपने पर विश्वास करें। भगवान ने आपको इस धरती पर किसी खास उद्देश्य के लिए भेजा है जिसकी आपको तलाश करनी है। खोजने से आपको वह मिलेगा। प्रश्न 1, आपके द्वारा बनाई गई सूची में से कौन से सपने आपके लिए खास महत्वपूर्ण है?
प्रश्न नंबर 2, इनमें से किसी सपने को साकार कर लेने से आपको कैसा महसूस होगा? प्रश्न नंबर 3, क्या आप अपने भविष्य का निर्माण करने वाले खास कदम उठाने के लिए तैयार हैं? हाँ या ना? आप इन तीनों प्रश्नों के उत्तर अपनी 200 पेज की पुस्तक में लिख लीजिए। अध्याय 2 यानी अगले कदम के लिए इस सीरीज का अगला वीडियो देखें। धन्यवाद। Hindi audiobook.com। आपका दिन शुभ हो।